तो कुछ मंद से आप लोगों में से काफी सारी लोग मेरे बहुत सारे वीडियो पर आकर कमेंट कर रहे हैं कि और डिनो नैनो जो है और डिनो यू एनो CS340G वाला प्रोग्राम नहीं हो रहा है आप लोगों में से जितने भी सारे लोगों ने जो कमेंट किया है उसमें सभी का एक ही मतलब निकल रहा है कि उनका बोड जो है वो प्रोग्राम नहीं हो रहा है और जितने भी लोग है उन्होंने अभी अभी रिसेंटली नया बोड लिया है यानि कि जब भी वो कमेंट कर रहे हैं तो वो सारी कोसीसों के बाद मेरी वीडियो पर आकर कमेंट कर रहे हैं कि ऐसा क्यूं हो रहा है तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों को इसे रिलेटेट कुछ प्रॉब्लम को बताऊंगा और इसका कुछ जो थोड़ा बहुत मेरे से जो solution हो सका है मैंने जो भी solution निकाला है इतने दिनों में मैं आप लोगों की सामने रखूँगा तो बिना time को waste किये हुए हम लोग video को start करते हैं तो कैसे ज़ादा जो problem आ रहा है किसी board में वो है Arduino Nano यानि कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मेरे भी breadboard में मैंने यहाँ पर लगा कर रखाया लेकिन मैंने इसका micro controller निकाल लिया है और इसको मैंने आज से करीब 5 साल पहले purchase किया था यानि कि 2018 में purchase किया था तो उस टाइम में यह सब सही चल रहा था मैंने जैसे ही मंगाया इसको program किया मैंने इसी phone से उसको program किया था और एक बार में ही वो program हो गया था लेकिन बाद में मुझे इसको और expand करने की जरूरत पड़ी तो मैंने flip card से यह वाला जो micro controller है atmega328 थी मैंने इसका boot loader burn किया हुआ मंगाया और उसके बाद मेरे पास computer था नहीं laptop था नहीं तो मुझे program करना था तो ऐसे case में मुझे इसका micro controller निकालना पड़ा और अब मैं इसको as a programmer IC यूज़ करता हूँ यानि कि इस board में मैंने micro controller तो निकाल लिया है लेकिन इसके नीचे जो लगा हुआ है CS340G जो programmer IC है वो इसके अंदर लगा हुआ है इसकी health से मैं इस atmega 328p को program करता हूँ और जो second सबसे ज़्यादा board में जो problem आ रही है वो है ordino uno CS340G वाला यानि कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इस screen पर और यह है ordino nano तो इन दोनों board में हम लोग जब भी program करने का attempt कर रहे है तो ऐसा नहीं हो पा रहा है कि हमारा board जो है program हो जाए हम लोग 1-2 बार, 10 बार, 15 बार, 20 बार आप लोगों में से कितने सारे लोगों ने तो बोला है कि मैं बहुत ही कोशिस कर रहा हूँ लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है यहाँ पर इसका सबसे पहले हम लोग reason जाते हैं कि ऐसा क्यूं होता है तो जब मैंने इसके बारे में search किया तो मुझे ऐसा पता लगा कि उसमें से लगभग 6 मन्त पहले ही आप लोगों ने purchase किया है 6-7 मन्त ही हो रहे हैं तो अब ऐसे case में होता यह है guys कि एक original ordino होता है जो कि हम लोगों को italian version होता है वो हम लोगों को original मिलता है उसका cost भी ज़्यादा होता है लेकिन यह जो हमारे पास है यह Chinese version है तो इसका cost भी हम लोगों को लगभग 70% तक कम हो जाता है अगर हम लोग Chinese version मगाते हैं तो ऐसे case में मैंने यहाँ पर notice किया है कि ordino nano में जो micro controller लगा हुआ होता है इस micro controller में ही problem है problem कहने का मतलब यह है guys कि जो भी manufacturer जो भी इसको company जो बना रही है इस ordino board को यानि कि ordino nano हो गया या फिर ordino UNO CS340G वाला दोनों में ही same micro controller use होता है यानि कि हम लोग simple में कहें तो SMD वाला जो micro controller होता है वो use होता है ये वाला use नहीं होता है तो इस case में मुझे ऐसा लग रहा है कि जो भी company इन दो ordino boards को बना रही है वो इसका boot loader burn नहीं करकर दे रही है ऐसे case में मैंने जब इसको try किया तो ऐसे case में जो error हम लोगों को देखने को मिल रहा है वो ही same error मुझे बिना boot loader burn किये हुए micro controller में program upload करने पर मिल रहा है तो यहाँ पर मैं 90% sure हूँ कि जो भी आप लोग board मंगा रहे हैं यानि कि Arduino UNO हो गया CS340G वाला और Nano इन दोनों में same micro controller है इसका जो micro controller है boot loader burn किया हुए नहीं है इस वज़ा से यह problem आ रही है तो सबसे पहला solution यह है guys कि आप लोगों को इस बात को confirm करना है जो भी आप लोगों ने board को मंगाया है आप लोग एक बार laptop में try करें अगर आप लोगों के पास नहीं है तो आपके friends या फिर family member बे किसी के पास भी है या फिर किसी relative के पास है तो आप लोग उनसे थोड़ी देर के लिए मांग कर या फिर उनके घर पर जाकर आप लोग इस board को program करने कर try करें अगर तब भी नहीं होता है same error आता है तो फिर आप लोगों को जो दूसरा solution है मैं आप लोगों को वो बताता हूँ तो अब दूसरा solution यह है guys कि अगर आप लोगों का जो board है आप लोगों ने जिस भी website से मंगाया है Amazon, Flipkart या फिर किसी other website से तो वहाँ पर आप लोगों को एक option होता है अब लोगों के पास कोई option नहीं है इसको return करने का तो simply सा आप लोगों को यह करना है कि अगर आप लोगों के पास ordino board extra है जो की already program हो रहा है और इस board को जो भी आप लोगों का board program नहीं हो रहा है उसका जो bootloader है आप लोगों को burn कर देना है अब आप लोगों में से काफी सारे लोग बोलेंगे की bootloader burn कैसे करना है तो आप लोग इसके बारे में YouTube पर search करेंगे तो आप लोगों को बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी आप लोग वहाँ से जाकर इस tutorial को देख सकते हैं कि कैसे आप लोगों को burn करेंगे अगर अभी भी आप लोगों कोई सा भी डाउट है तो आप लोग मुझे से नीचे comment में पूछ सकते हैं या फिर मेरे Instagram पर आकर आप लोग वहाँ से मुझे DM कर सकते हैं गाइज अगर वीडियो थोड़ा सा भी helpful लगे तो आप लोग इस वीडियो का एक like करके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं मिलते हैं ऐसा ही कमाल की वीडियो में गुडबाई